प्रदेश कांग्रेस के संभावित अध्यक्ष की दौड़ में सबसे आगे चल रहे कांग्रेस के दिग्गज नेता ने देपालपुर विधायक विशाल पटेल के निज निवास पर पहुंचकर उनसे मुलाकात की। इस दौरान कार्यकर्ता सिंधिया की एक झलक पाने के लिए बेताब नजर आए। देखिए इस रिपोर्ट में। प्रदेश कांग्रेस के संभावित अध्यक्ष की दौड़ में सबसे आगे चल रहे कांग्रेस के दिग्गज नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया एक विशेष रणनीति के साथ मध्य प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर पहुंचे। इसी कड़ी में सिंधिया देपालपुर विधायक विशाल पटेल से मिलने उनके निज निवास बिचौली पहुंचे। इस मौके पर मंत्री तुलसीराम सिलावट, कांग्रेस के शहर कार्यकारी अध्यक्ष विनय बाकलीवाल समेत सैकड़ों नेता मौजूद रहे।
एक मिनट हटना जरा।
ये क्या चाय है? बहुत अच्छा लग रहा है। इसमें
भैया हाथ पीछे थोड़ा सा।
वहीं सिंधिया ने चाय की चुस्की के साथ राजनीतिक चर्चा की, जबकि विधायक विशाल पटेल ने देपालपुर की जनता के लिए 150 सीटर हॉस्पिटल की मांग की है ताकि ग्रामीणों को शहर न आना पड़े। वहीं सिंधिया ने मांगों को हाथों हाथ लेते हुए मांग को पूरा करने की बात कही।
हाँ भैया आराम से भैया वीडियो करना तो भैया के जगह जगह जगह।
ये पार्षद भी है, सीमा भी है, ये भाभी जलवा रही।
कुल मिलाकर सिंधिया का यह दौरा प्रदेश अध्यक्ष से जोड़कर देखा जा रहा है। लिहाजा सिंधिया अपने समर्थकों की संख्या में इजाफा करते हुए लगातार कांग्रेसी विधायकों और नेताओं से मिल रहे हैं। Bureau report, MP news, Indore.